हेलो फ्रेंड्स, मैं SB JAISWAL आप सभी का Avyan IAS academy के इस चैनल पे स्वागत करता हूँ। आज जो टॉपिक है हमारा वो है NUMBER SERIES। दोस्तों, इस टॉपिक से जो क्वेश्चंस आते हैं वो हर एक एग्ज़ाम में ही पूछे जाते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे आप एसएससी का दीजिए, DSSSB का दीजिए, ठीक है, बैंक का एग्ज़ाम दीजिए या आईएएस का एग्ज़ाम दीजिए, ये टॉपिक से हर एक एग्ज़ाम में क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। अगर आप बैंक का एग्ज़ाम दे रहे हो तो इसमें पाँच क्वेश्चन का सेट आएगा, एसएससी का दे रहे हो तो एक या दो क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है, और अलग-अलग एग्ज़ाम में भी एक या दो ही क्वेश्चंस रहते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं रहते, ठीक है। तो ये NUMBER SERIES जो होते हैं जस्ट लाइक मैथ्स की तरह कैलकुलेशन करना होता है, इसमें प्लस माइनस है ना, मल्टीप्लाई डिवाइड, ये सब इसमें होते हैं। तो इसमें बनाने का नियम क्या है, आप इसको कैसे बनाना शुरू करोगे, जब आपके सामने क्वेश्चन आएगा तो आप क्या देखोगे, ये मैं अभी आपको यहाँ पर बताता हूँ, ठीक है। तो चलिए देखिए हम लोग, जैसे मैंने इसमें कुछ रूल्स रख रखे हैं आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ रूल्स क्या है आप देख लो। तो इसमें जो है आपका, जो मैंने रूल्स यहाँ लिखे हैं उस केस में यहाँ पर फर्स्ट रूल मैंने क्या लिखा है कि कोई भी नंबर का अगर सेट आए, ठीक है, तो आप वहाँ पर देखो कि वो नंबर स्क्वायर या क्यूब के आसपास तो नहीं है, परफेक्ट स्क्वायर है परफेक्ट क्यूब नहीं, या तो नहीं है, हो सकता है डायरेक्ट वही रहे उससे ही बन जाएगा, या उसके आसपास रहता है, मतलब कुछ प्लस या माइनस होते हैं, वो भी हो सकता है। सेकंड है एडिशन मेथड। कोई भी नंबर का सेट आता है तो उसमें हम लोग देखते हैं कि इसमें कितना प्लस हो रहा है, मतलब कितना ये नंबर जो आगे बढ़ रहा है तो इसमें कैसे नंबर आगे बढ़ रहा है। हो सकता है कुछ फिक्स नंबर ऐड हो रहे हो, हो सकता है नंबर ऐड हो रहे हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में, मल्टीप्लिकेटिव ऐड में भी, मल्टीप्लिकेशन मेथड में भी ये ऐड हो सकते हैं नंबर, ठीक है। इसी तरह सब्ट्रैक्शन है, नंबर जो है वो क्या हो रहा होगा, माइनस हो रहा होगा, ठीक है, नंबर घटते क्रम में डिक्रीजिंग ऑर्डर में ये चल रहा होगा, ठीक है। कोई भी नंबर का सेट हो, आपको बस यही सब चीज़ देखना है, ऐड हो रहा है, सब्ट्रैक्शन हो रहा है या मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, मतलब डबल ट्रिपल या पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई होना, फिर वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई होना, डेढ़ गुना, दो गुना, ढाई गुना, तीन गुना, इस तरह से होते हैं, ठीक है। कभी-कभी फ्रैक्शन पार्ट से भी मल्टीप्लाई होता है, जैसे आपको टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई किया, फिर अगले केस में फोर बाई थ्री से, फिर सिक्स बाई थ्री से, इस तरह से केस भी NUMBER SERIES में देखे गए मिलते हैं, ठीक है। तो जिस तरह से मल्टीप्लाई किया वैसे ही डिवाइड भी हो सकता है, ठीक है, टू से डिवाइड, थ्री से डिवाइड, फोर से डिवाइड, ठीक है, और जिस तरह से टू बाई थ्री से डिवाइड हो गया है ना, वन बाई थ्री से डिवाइड हुआ, इस तरह के एक सीक्वेंस पैटर्न में मिलेंगे जो मैं आपको आगे दिखाऊंगा, ठीक है। अब ये तो सिंपल हो गए कि आपका डायरेक्ट परफेक्ट स्क्वायर है, क्यूब है, ठीक है, या प्लस माइनस हो रहे हैं, मल्टीप्लाई डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर ये चीज़ हो रहे हैं।
अब यहाँ पर ये इस टाइप के क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टफ नहीं बनते हैं, ईजी में ईजी टाइप के क्वेश्चन से मिलेंगे। जो छठा टाइप का मैंने लिखा है, आप ध्यान से देखिए क्या लिखा है, मिक्स टाइप के सीरीज, मिश्रित टाइप का मतलब मिला जुला। मिला जुला का मतलब क्या हुआ, मिक्स टाइप का मतलब क्या हुआ कि क्वेश्चन में नंबर जो दिए हुए हैं उसमें मल्टीप्लाई भी हो रहे हैं, साथ साथ प्लस भी हो रहे हैं, ठीक है, उसमें डिवाइड भी हो रहा है तो साथ साथ माइनस भी हो रहा है। ये भी हो सकता है कोई नंबर अगर परफेक्ट स्क्वायर है तो वो डायरेक्ट परफेक्ट स्क्वायर क्यूब नहीं देगा, वो उसके आगे पीछे का दिया रहेगा। प्लस जैसे आपको दिया five square plus five, five square minus five, है ना, टू स्क्वायर प्लस वन, इसी में रहेगा थ्री स्क्वायर माइनस टू, इस टाइप के रहेगा। स्क्वायर क्यूब के आसपास नंबर रहेंगे और उसमें प्लस या माइनस किया जाता है, ठीक है। तो ये सब जो होते हैं इसमें आपके मिक्स टाइप के सीरीज रखे जाते हैं। तो मिक्स टाइप के सीरीज में क्या-क्या वेराइटीज़ मिलता है मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ अलग से, ठीक है। मैं ये इसके लिए यहाँ पर लिख रहा हूँ। सबसे पहला आप नोट कीजिए कि कोई भी नंबर अगर स्क्वायर के आसपास है तो इस स्क्वायर में प्लस वन माइनस वन या plus one plus two minus two plus three minus three, ये सब वगैरह वगैरह हो सकते हैं। अगर प्लस वन प्लस टू या माइनस वन माइनस टू नहीं हो रहा है, क्या हो सकता है, वो खुद वही नंबर प्लस या माइनस भी हो सकता है। जिस नंबर का स्क्वायर निकाल रहे हैं उसी नंबर को प्लस या माइनस कर रहे हैं, ये भी हो सकता है, ठीक है। तीसरा तरीका क्या है, यहाँ पर किसी नंबर का क्यूब निकाल रहे हैं, वही नंबर प्लस वन प्लस, जिसे मैंने यहाँ पर लिखा plus one minus one plus two, है ना, minus two plus three minus three on, ठीक है। या तो फिर ये क्या हो रहा होगा, क्यूब निकालने के बाद सेम नंबर प्लस या माइनस हो, ठीक है। ये सब इसमें होते हैं। ये सब मैं जो लिख रहा हूँ ये मिक्स टाइप की सीरीज में। कुछ ऐसे केस भी हो सकते हैं जिसमें जिस नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है वही नंबर प्लस या माइनस हो रहा हो, या फिर प्लस वन माइनस वन, है ना, plus one plus two minus two and so on, ऐसा हो रहा हो। मतलब ये भी हो सकता है और वो भी हो सकता है, कुछ भी इसमें ऐसे सेट हो सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ जो है ये भी हो सकता है कि कुछ नंबर से मल्टीप्लाई किया तो ये जो प्लस एक्स मैंने लिखा है माइनस एक्स की जगह पर ये स्क्वायर फॉर्म में भी हो, है ना, या तो हो सकता है प्लस वन का स्क्वायर या माइनस वन का स्क्वायर, प्लस टू का स्क्वायर या माइनस टू का स्क्वायर एंड सो ऑन, ऐसे भी हो सकते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर इस ढंग से आप ध्यान रखिएगा, ये बनाते समय हमें इन पॉइंट को फोकस करना है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन में जब हमारे सामने नंबर सीरीज के क्वेश्चंस आते हैं तो क्या क्या उसमें देखना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर आपको सबसे पहले स्क्वायर क्यूब ही लिखा, मतलब आप जब भी नंबर सेट है तो आप पहले एक बार चेक कर लीजिए वो परफेक्ट स्क्वायर परफेक्ट क्यूब तो नहीं है या उसके आसपास तो नहीं है। अगर ऐसा नहीं है तो फिर आप देखिए एडिशन मेथड से बनाने का ट्राई कीजिए। अगर नंबर में बहुत ज़्यादा गैप हो रहा है, ठीक है, डबल ट्रिपल के आसपास दिख रहा है कि दुगने के आसपास है, तीन गुने के आसपास है, तो फिर आप उस नंबर को यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन मेथड से भी बना सकते हैं। ठीक है, जो मैंने लिखा मल्टीप्लाई करके, इस नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, हो सकता है प्लस वन या माइनस वन हो रहा हो, प्लस टू या माइनस टू हो रहा हो, या वही नंबर प्लस या माइनस हो रहा हो, ये सब वगैरह वगैरह हम देखते हैं। ठीक है जी, ओके। तो चलिए क्वेश्चन देखें हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं लेता हूँ, ये दो क्वेश्चन हमने लिखा है। ठीक है, आप यहाँ पर पढ़ लीजिए क्या लिखा है। In each of the following questions one number is missing in the series. जो नंबर मिसिंग रहता है वहाँ पर या तो ये डैश आपको ऐसे दे देंगे या तो इसके जगह पे क्वेश्चन मार्क दे देंगे। ठीक है, मतलब ये लास्ट में भी हो सकता है, बीच में भी कहीं हो सकता है, स्टार्टिंग में भी हो सकता है। तो मतलब उस तरह के सीरीज को, पैटर्न को हमें समझना है और फिर उसका देखना है कि कौन से ऑप्शंस यहाँ पर करेक्ट हैं। ठीक है ना। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए ये 167 है, 194 है, 2223 है, 254 है, 287 है। तो अब ये नंबर सबसे पहले आप सोचिए क्या ये स्क्वायर के आसपास है, तो हाँ जी बिल्कुल स्क्वायर के आसपास है। आपको पता होना चाहिए 167 के आसपास का परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, तो 13 का स्क्वायर जो होता है वो 169 है। ठीक है, उसमें माइनस टू करेंगे तो वो हो जाएगा आपका 167। इसी तरह 14 का स्क्वायर, ठीक है, 14 का स्क्वायर 196 होता है, इसमें आप माइनस टू करेंगे तो 194 आएगा। 15 का स्क्वायर 225, अब देखिए 13 के बाद 14, 14 के बाद 15, फिर minus two minus two continue हो रहे हैं ना, तो 225 में माइनस टू करोगे तो क्या हो रहा है भाई, तो यहाँ पर 223 हो रहे हैं। 16 का स्क्वायर 256, उसमें भी दो माइनस हो रहे हैं। 17 का स्क्वायर 289 होते हैं, है ना, फिर उसमें भी यहाँ पर माइनस टू हो रहे हैं। 18 का स्क्वायर फिर भी माइनस टू यहाँ पर होगा, तो 18 का स्क्वायर कितना होता है, तो आपको 324, ठीक है, और फिर उसके बाद माइनस टू करेंगे तो मेरा आंसर क्या आना चाहिए, 322 आना चाहिए। ठीक है जी, ये हमारा आंसर कौन सा है, तो ये है हमारा आंसर फर्स्ट ऑप्शन। तो आपको कम से कम एक से लेकर के पच्चीस या तीस तक का स्क्वायर बिल्कुल रट जानी चाहिए, ठीक है, जुबानी याद होना चाहिए, पूछे और एक सेकंड में आंसर दिया, वो चीज़ होना चाहिए, तब आपको ये बहुत काम आएगा। आपको इस टाइप के क्वेश्चन में भी काम आएंगे। आप क्वांट्स पढ़ते हो, कंपटीशन की तैयारी कर लीजिए, तो उसमें भी आपको स्क्वायर क्यूब मिलता रहता है, तो वो सब आप याद कर लीजिए, ठीक है। आपको क्या याद करनी है, वन स्क्वायर से लेकर के आप थर्टी तक स्क्वायर याद कर लो, ठीक है। और फिर वन का क्यूब से लेकर के ज़्यादा नहीं पंद्रह तक का क्यूब जो है आप क्या कीजिए, एकदम पूरी तरह से कंठस्थ कर जाइए। कॉपी के बैक साइड में आप लिख लीजिए, ठीक है ना, कॉपी के पीछे आप लिख लो, डेली देखो पाँच दस करके, तो डेली देखने का आदत बना लो, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर पंद्रह लिखा है, ठीक है, वन का क्यूब से लेकर के पंद्रह का क्यूब तक आपको रट जानी, ठीक है ना। तो इससे आपको फायदा होगा, आपको क्वेश्चन बनाने में आपको काफ़ी हेल्पफुल मिलेगा, ठीक है। एक से तीस तक का स्क्वायर और एक से पंद्रह तक का क्यूब, ठीक है ना, ये कंठस्थ जुबानी याद हो जानी चाहिए। अब आइए इस क्वेश्चन पे देखिए, क्वेश्चन को तो मैंने क्या बताया, स्क्वायर वाली मेथड से आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो जो स्क्वायर है उसका माइनस टू हो रहा है। फिर इसमें देखिए यहाँ पर नीचे भी देखिए, नीचे वाले क्वेश्चन में भी ये भी परफेक्ट स्क्वायर के आसपास का है। कैसे है तो देखिए ये आपका है अठारह का स्क्वायर, जैसे अभी मैंने लिखा था अठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस होता है, यहाँ तीन सौ तेईस है, मतलब कि अठारह का स्क्वायर में ये माइनस वन हो रहा है। तो अब अगला देखिए, क्या ये उन्नीस का स्क्वायर है या सत्रह का स्क्वायर है, तो सत्रह का स्क्वायर है। ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में था, था ना, तो अब ये क्या हो रहा है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में चल रहा है। तो सेवनटीन का स्क्वायर टू एटी नाइन होते हैं, उसमें प्लस वन है ये, ठीक है। फिर इसी तरह सोलह का स्क्वायर, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन माइनस वन, पंद्रह का स्क्वायर, ठीक है, फिर प्लस वन। तो अब देख रहे हैं यहाँ स्क्वायर तो है घटते क्रम में, एक बार प्लस हो रहा है, एक बार माइनस हो रहा है, एक बार प्लस हो रहा है, एक बार माइनस हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस। आप फिर ये तो मैं लिख रहा हूँ डिटेल से आपको समझाने के लिए, आप वहाँ एक बार देख लीजिए, प्लस माइनस प्लस माइनस हो रहा है, बस लास्ट में देखिए क्या होगा, प्लस होगा कि माइनस होगा, उसके हिसाब से आंसर ले लेंगे, ठीक है। ये आपका हो गया। फिर चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे माइनस वन हो रहा है, ठीक है। फिर इसके बाद तेरह का स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। तो अगला क्या होना चाहिए, बारह का स्क्वायर फिर माइनस वन होना चाहिए, ठीक है। देखिए यहाँ माइनस हुआ है, यहाँ प्लस हुआ है, यहाँ माइनस हुआ है, यहाँ प्लस हुआ है, तो यहाँ पर भी माइनस हुआ ये, और फिर उसके बाद प्लस, फिर ये हो गया माइनस। तो बारह का स्क्वायर कितने होते हैं, एक सौ चौवालीस में माइनस वन करेंगे एक सौ तैंतालीस होगा, ठीक है। ये आपका इस तरह से।
ठीक है ना। तो ये अब स्क्वायर याद होगा तो तभी ना आप कर पाएंगे, स्क्वायर याद नहीं होगा तो हर बार आप मल्टीप्लाई करोगे क्या, बारह को बारह से गुना करोगे या फिर अठारह को अठारह से गुना करोगे, तो टाइम ज़्यादा बर्बाद होगा ना। तो इसलिए आपको रट जानी चाहिए। पच्चीस से तीस तक का स्क्वायर रट जाओ बहुत अच्छी बात है। पंद्रह तक क्यूब, अगर बीस तक का क्यूब भी आप याद करते हैं तो बस है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो समझ में आ गया, उम्मीद करता हूँ आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ रही होगी। ध्यान से देखेंगे, ठीक है, बहुत ही मज़ा आएगा क्लास में। अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करें हम लोग। अब आप एक बार वीडियो पॉज करके खुद अपने से एक बार देखें इसका क्या आंसर आएगा, और फिर जो मैं सॉल्यूशन बता रहा हूँ उसका फिर आप यहाँ पर, ठीक है। जैसे देखिए पाँच है, सत्रह है, सैंतीस है, पैंसठ है। मैंने आपको अभी स्क्वायर क्यूब वाले मेथड से बता दी। कभी कभी होता है कि स्क्वायर क्यूब मेथड से नहीं लग रहा है तो क्या दूसरा मेथड से नहीं बना सकते? बना सकते हैं, हो सकता है कि दो दो मेथड छुपा हो क्वेश्चन पे, ठीक है। तो जैसे ये क्वेश्चन है, अब ये क्वेश्चन में भी आप देखिए ये स्क्वायर के आसपास है, ये किसका स्क्वायर के आसपास है भाई? तो दो का स्क्वायर चार होता है प्लस वन है, ठीक है। फिर ये चार का स्क्वायर सोलह होता है, में प्लस वन है। फिर छः का स्क्वायर छत्तीस प्लस वन, आठ का स्क्वायर चौंसठ प्लस वन, ठीक है। तो दो चार छः आठ, फिर दस, दस का स्क्वायर प्लस वन, फिर बारह का स्क्वायर हो रहा है कि नहीं, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस होते हैं, प्लस वन है। यहाँ दस का स्क्वायर प्लस वन करेंगे तो दस का स्क्वायर हंड्रेड और प्लस वन किया, कितना आया वन हंड्रेड, ठीक है। टेन का स्क्वायर हंड्रेड प्लस वन किया, उसमें हो गया एक सौ एक, ठीक है ना। तो ये इवन नंबर का स्क्वायर हुआ। अब अगर कोई बंदा इससे नहीं बनाना चाहता तो दूसरा मेथड भी है, क्या है मैं आपको दिखा दूं। पाँच से ये सत्रह आया तो कितना प्लस हुआ है, बारह प्लस हुए, ठीक है जी। फिर अगला देखिए सत्रह से सैंतीस हुआ, कितना प्लस हो रहा है, बीस प्लस हो रहा है, ठीक है ना। डिफरेंस आप निकालेंगे सैंतीस माइनस सत्रह, सत्रह माइनस पाँच, ऐसे। फिर आप आइए सैंतीस से पैंसठ हो रहा है, इसमें कितने प्लस हो रहे हैं, तो क्या दोनों का डिफरेंस अट्ठाईस आएगा, मतलब कि सैंतीस में अट्ठाईस जोड़ेंगे तो यहाँ पैंसठ हो जाएगा। अब सवाल उठता है कि अगला आप क्या जोड़ना चाहिए ताकि ये मेरा आंसर बन जाए। तो आप बारह देखिए, अब इसका एक बार और डिफरेंस देख लीजिए, बारह से बीस यानी आठ जोड़ा गया, ठीक है जी। फिर बीस से अट्ठाईस हुआ, फिर आठ जोड़ा गया, फिर इसके बाद अट्ठाईस से आठ जोड़ेंगे, अट्ठाईस में आठ जोड़ेंगे तो यहाँ कितना आएगा, छत्तीस आएगा ना। अब यही छत्तीस आप जोड़िए पैंसठ में, ठीक है, तो आपका एक सौ एक बन जाएगा कि नहीं जाएगा। फिर इसके बाद आपको अगला को बनाना होगा, क्या करेंगे भाई, तो फिर यहाँ पर आपको फिर एक आठ होना चाहिए यहाँ पर, मतलब अगले स्टेप में आप जाना चाहते हैं तो क्या लिखेंगे आप, फोर्टी फोर, अब फोर्टी फोर आप प्लस करेंगे एक सौ एक में तो एक सौ पैंतालीस हो जाएगा, है ना। तो इस तरह से यहाँ पर आपके बन जाएंगे, आराम से काम हो जाएगा। ओके, ठीक है।
अब आप अगला क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं वीडियो पॉज करके, है ना, कि कैसे यहाँ पर इसका आंसर बनेगा। तो मैंने आपको ये स्क्वायर मेथड और डिफरेंस मेथड, दो दो मेथड से आपको हमने सिखा दिया है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा, ठीक है। <clears throat> फिर अगला देखिए यहाँ पर ये छः जीरो है, छः है, चौबीस है, साठ है, एक सौ बीस है, दो सौ दस है और फिर क्वेश्चन मार्क है। तो ये नंबर अब किसके आसपास है, आप यहाँ पर सोचिए किसके आसपास है, क्या स्क्वायर के आसपास है या क्यूब के आसपास है, है ना। अगर स्क्वायर के आसपास है तो किसके स्क्वायर के आसपास है, क्यूब के आसपास है तो कौन से होंगे। तो यहाँ पर आप वीडियो पॉज करके आप अपना बनाएंगे, फिर उसके बाद आंसर मैच करेंगे, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है ये x का क्यूब माइनस x के आधार पर है, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पर बोलूँ ये जीरो लिखा है तो वन का क्यूब माइनस वन, टू का क्यूब माइनस टू का क्यूब एट होता है ना, उसमें माइनस टू करेंगे सिक्स होगा। फिर ये क्या है, थ्री का क्यूब माइनस थ्री, फोर का क्यूब माइनस फोर, फाइव का क्यूब माइनस फाइव, सिक्स का क्यूब माइनस सिक्स। तो अगला क्या होना चाहिए, सेवन का क्यूब माइनस सेवन। सेवन का क्यूब होता है तीन सौ तैंतालीस, उसमें सेवन घटा दो तो तीन सौ छत्तीस होगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया, ठीक है। आपको यहाँ पर देखना चाहिए, आप स्टार्टिंग से ना करके बीस से भी कहीं ट्राई कर सकते हो। आप सिक्सटी देखो, खुद आप सोचो चौंसठ होता है स्क्वायर भी क्यूब भी, आठ का स्क्वायर होता है, चार का क्यूब भी होता है, तो आप ये चौंसठ से चार कम है, तो आप इसी के हिसाब से आपको हिंट मिलेगा। फिर एक सौ बीस आप देखेंगे, एक सौ बीस के आसपास का परफेक्ट स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस, ग्यारह का स्क्वायर, और एक पाँच का क्यूब होता है एक सौ पच्चीस। तो आपको देखना पड़ेगा कि ये किस पे आधारित है, ठीक है। स्क्वायर देखें, क्यूब देखें, तो आपको यहीं से आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये सारे नंबर क्यूब के आसपास हैं और उसी नंबर का क्यूब निकाल के सेम नंबर माइनस हो रहा है, जो मैंने आपको यहाँ पर लिखा, जो आपको बताया था रूल्स में, ठीक है। अब इस मेथड से अगर आप नहीं बनाना चाहते हैं, ठीक है, तो फिर डिफरेंस मेथड से ये भी बन जाएगा, जैसे ये बनाया था मैंने, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैं बता दूँ, ये जीरो से छः हुआ, ठीक है, कितने ऐड होंगे, प्लस सिक्स, फिर ये ट्वेंटी फोर हुआ, प्लस एटीन, इन दोनों का डिफरेंस आप कर लेंगे, ठीक है, तो थर्टी सिक्स ऐड करेंगे, फिर इसके बाद सिक्सटी, ठीक है, फिर इसके बाद नाइन्टी, ठीक है, ये चीज़ हुआ। ओके, अब ये चीज़ मैंने यहाँ पर लिख ली। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर अगला क्या ऐड करेंगे, तो आपको अगला ऐड करने के लिए एक बार थोड़ा सा और डिफरेंस देखना पड़ेगा। अब छः से अठारह है तो कितना ऐड हुआ भाई, फिर देखो अठारह, फिर देखिए कितना हो रहा है चौबीस, फिर आगे बढ़िए कितना हुआ तीस। क्या समझ में आ रहा है, बारह अठारह छः, यहाँ तो यहाँ तक काफ़ी है, यहाँ भी नहीं समझ में आया, मैं एक बार और लिख देता हूँ दिखाने के लिए। छः छः प्लस हो रहे हैं क्या, हो रहे हैं ना, छः छः प्लस हो रहे हैं, इस तरह से यहाँ पर आप ऐसे अगला भी छः प्लस करेंगे, मतलब यहाँ पर छः प्लस करेंगे, ये छः किसमें जोड़ेंगे, तीस में, तो छत्तीस बन जाएगा। और छत्तीस किसमें जोड़ेंगे, नब्बे में, तो छब्बीस छत्तीस जो है नब्बे में जोड़ेंगे तो एक सौ छब्बीस जोड़ना पड़ेगा, वो एक सौ छब्बीस जोड़ेंगे दो सौ दस में। ये थोड़ा लंबा मेथड जरूर हो रहा है, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन तो नहीं छूट रहा है, बन तो रहा है ना। अगर आप क्यूब नहीं देख पा रहे हैं या क्यूब नहीं याद है आपको, क्यूब से आइडिया नहीं लगा, तो डिफरेंस मेथड से बना लो, क्वेश्चन तो कम से कम बन जाएगा, दो नंबर तो मिल जाएंगे, ठीक है। <clears throat> तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा आपको। आप दोनों में से कोई एक बनाइए, तो इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ आप स्क्वायर क्यूब याद कर लीजिए बढ़िया से, जहाँ जो मैंने लिखा है, और फिर उसके बाद पहले आप स्क्वायर क्यूब के ही आसपास नंबर ढूंढिए, नहीं मिलता है तो फिर आप इस तरह से ऐसे बना के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारा क्वेश्चन ऐसा ही बनेगा, ऐसा नहीं मैं बोलूँगा, ठीक है, क्योंकि जो मल्टीपल मेथड है मल्टीप्लाई होना है तो उसमें ये डिफरेंस मेथड से बनेगा जरूरी थोड़ी ना है, और जो डिफरेंस मेथड से बन रहा है वो स्क्वायर क्यूब से भी बन जाएगा, ये भी जरूरी नहीं। तो जो जो बन रहा है मैं आपको यहाँ पर बना रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई कीजिए। इसमें देखिए क्या रूल्स है, नाइन है, ट्वेंटी सेवन लिखा है, फिर थर्टी वन है, फिर वन फिफ्टी फाइव है, फिर उसके बाद वन सिक्सटी वन है, वन वन टू सेवन है। कैसे आगे बढ़ रहे हैं, तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हो रहा है इसमें। <clears throat> तो देखिए आपको नाइन का सत्ताईस है, साफ दिख रहा है, तीन गुने हो रहे हैं, ठीक है भाई, तीन गुना तो कर लिया। अब आगे किससे गुना करें, तो सत्ताईस से इकतीस है, गुना तो हो ही नहीं सकता, कितना हो रहा है भाई, तो चार प्लस हुआ है। तो जो आपको नज़र आ रही है ना आप उसे लिख लो, उसके बाद भी क्या होता है ना उसमें तो सीक्वेंस ढूंढ लिया जाता है। जैसे आपको यहाँ तीन गुना दिखा, आप तीन गुना लिख लीजिए, ठीक है। आप ये देखोगे तीन का स्क्वायर है, तीन का क्यूब है, लेकिन आगे इकतीस करके क्या करेंगे, इकतीस का तो कुछ मिलेगा नहीं, स्क्वायर क्यूब है नहीं, इकतीस तो प्राइम नंबर है। तो फिर आप यहाँ पर इंटू थ्री किया, फिर चार जोड़ रहे हैं, फिर अब आप खुद सोचोगे इकतीस से सीधे एक सौ पचपन हो रहा है, इतना लंबा गैप, मल्टीप्लाई तो हो ही रहा होगा, तो क्या ये पाँच गुना है, तो बिल्कुल है। तो बस एक और लिख दिए, क्वेश्चन बन गया। तीन चार पाँच गुने हो रहे हैं, प्लस हो रहे हैं, फिर गुने हो रहे हैं, फिर प्लस होंगे, प्लस कितना, तो पाँच के बाद छः, तो इसमें क्या आ रहा है <clears throat> है ना, एक सौ इकसठ लिखो, फिर इसका सात गुना ही होगा। आप सात से गुना कीजिए, यूनिट प्लेस पे सात को आप वन से यहाँ पर देख के समझ में आ जाएगा कि हाँ सेवन आ रहा है, ये सात गुना ही है, ठीक है। अब आपको क्या करना चाहिए, आठ प्लस, क्योंकि अब पहले अल्टरनेट चला है ना, प्लस माइनस सॉरी प्लस फिर मल्टीप्लाई फिर प्लस फिर मल्टीप्लाई, तो अब यहाँ पर एट प्लस करेंगे वन वन थ्री फाइव हो जाएगा। ये हमारा आंसर क्या है, सेकंड ऑप्शन है। ठीक है जी, ओके, समझ में आया सबको। अब नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, थ्री के बाद वन ट्वेंटी एट है, फिर सिक्स है, फिर सिक्सटी फोर है, नाइन है। क्या थ्री का कोई रिलेशन इससे बन पाएगा? ये थ्री से डिवाइड भी नहीं हो रहा है डायरेक्ट, कोई स्क्वायर क्यूब एक सौ अट्ठाईस का तो, तो एक सौ पच्चीस का होता है, पाँच का क्यूब, पाँच क्यूब प्लस थ्री कर देंगे अगर ये सोचते हैं तो। तो सिक्स का क्या योगदान है चौंसठ से, तो ऐसा नहीं है। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो ऑल्टरनेट सीरीज बनते हैं। अल्टरनेट मतलब एक एक दूसरे के गैप छोड़कर। अब जैसे मैंने यहाँ पर नाइन का सत्ताईस का इकतीस किया, एक बार मल्टीप्लाई हो रहा है, एक बार प्लस हो रहा है, तो ये नहीं बोलेंगे कि अल्टरनेट सीरीज है। एक बार मल्टीप्लाई, अल्टरनेट सीरीज का मतलब क्या होता है, एक एक नंबर छोड़कर नाइन का रिलेशन इकतीस से, इकतीस का रिलेशन एक सौ इकसठ से, फिर उसका रिलेशन अगला, ऐसे होता है अल्टरनेट सीरीज। इसमें अल्टरनेट सीरीज ये हो रहा है, तीन का रिश्ता छः से, छः का रिलेशन नौ से, नौ का फिर बारह से, बारह का फिर पंद्रह से। तो आप देखिए ध्यान से, यहाँ पर तीन का टेबल चल रहा है, मतलब into two into three into four ऐसे कर सकते हैं, या तो फिर हम यहाँ प्लस करें, प्लस थ्री करेंगे, ये भी प्लस थ्री करेंगे नाइन आएगा, प्लस थ्री करेंगे नाइन में तो ट्वेल्व होगा, ट्वेल्व में प्लस थ्री करेंगे तो फिफ्टीन होगा। तो भाई अब तो ये तो सीरीज अलग हो गया, बीच का सीरीज क्या हो रहा है भाई, तो आप इधर से समझ सकते हो, छोटे नंबर से शुरुआत करनी चाहिए। आठ का दुगना सोलह है, तो सोलह का भी दुगना अगर आप लिखना चाहेंगे तो बत्तीस आएगा, तो बत्तीस का दुगना चौंसठ मैच करना चाहिए, कर रहा है, यहाँ बत्तीस हो गया आंसर। ठीक है, तो बत्तीस ऑप्शन आपके कौन से हैं, फर्स्ट ऑप्शन। इसी तरह चौंसठ का दो गुना ये है, तो मैंने छोटे नंबर से लास्ट से शुरू किया। आप स्टार्टिंग से करते तो कोई दिक्कत नहीं, एक सौ अट्ठाईस का आधा है, आप डिवाइड बाई टू बोलते, फिर डिवाइड बाई टू करेंगे चौंसठ का तो बत्तीस ही आएगा, बत्तीस को फिर दो से डिवाइड करो सोलह होगा, सोलह को दो से भाग करो फिर, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर अल्टरनेट सीरीज चल रहा है। अब यहाँ एक सौ अट्ठाईस का तीन और छः से कोई रिश्ता नहीं है, चौंसठ का रिलेशन भी नौ और छः से कुछ नहीं है, ठीक है, कोई रिश्ता यहाँ पर नहीं है। तो ये अल-, अलग सीरीज है और ये अलग सीरीज है, ठीक है, इसी को बोलते हैं ऑल्टरनेट सीरीज। ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में, ठीक है जी, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, बनाए आप यहाँ पर क्या लिखा है, फोर टू टू थ्री सिक्स, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर है four six nine thirteen point five, फिर क्वेश्चन मार्क। मैंने दो क्वेश्चन, दो दो क्वेश्चन एक साथ हमने रखे हैं यहाँ पर, ठीक है, ताकि ये समझ में आए कि हाँ ये क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, ठीक है। तो आप बताइए क्या बनेगा, आप वीडियो पॉज करके बनाएं। आप देखिए ध्यान से, फोर के बाद टू है, फिर टू के बाद टू आ गया, तो भाई फोर का टू तो आधा होता है, टू का टू सेम रिपीट किया है, फिर टू का थ्री है, थ्री का सिक्स दुगना किया है, तो जो किया है वो लिख लो। ये दुगने हैं, और ये क्या किया है भाई, आधा किया है, यानी पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई, मतलब टू से डिवाइड करेंगे तो आगे डिवाइड नहीं होगा ना, इसलिए मल्टीप्लाई करके सोच रहे हैं एक बटा दो ऐसे करके, या पॉइंट फाइव लिख लो। अब खुद सोचो ये पॉइंट फाइव है, ये दुगना है, मतलब क्या है भाई, बीच में क्या हो रहा है, तो ये दो का दो तो आप गुने ही करके देख रहे हैं, तो क्या गुने वन हो रहे हैं ऐसा। तो अब इसी में आप सीक्वेंस ढूंढिए तो समझ में आ जाएगा। पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई हुआ, फिर एक से मल्टीप्लाई हुआ, फिर इसके बाद डेढ़ गुना हो रहा है, यानी वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई हुआ, फिर दो से मल्टीप्लाई हुआ, फिर ये हो रहा है टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई। अब करेंगे, ठीक है, ऐसा नहीं कि डायरेक्ट देखेंगे दो से गुना हो रहा है तो तीन से गुना कर दो, अठारह हो गया, अठारह ऑप्शन में लिखा हुआ मिल जाएगा, लेकिन अठारह सही नहीं है। आपको सीक्वेंस देखना है, पैटर्न देखना है। पॉइंट फाइव, फिर वन से मल्टीप्लाई, फिर वन पॉइंट फाइव, फिर टू, फिर टू पॉइंट फाइव, अगला थ्री से होगा, तो टू पॉइंट फाइव को सिक्स से करेंगे तो यहाँ पर कितना आना चाहिए, फिफ्टीन। ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ गई। यहाँ पर इंटू टू देख कर ना तो इंटू टू करना है, क्योंकि इंटू टू कर देंगे ट्वेल्व आएगा, वो भी ऑप्शन में देखिए लिखा हुआ है। इंटू थ्री कर दिए तो ये भी मिल जाएगा। तो वाकई में होगा क्या, ये जरूर देखिएगा कि पॉइंट फाइव है इधर, मतलब इधर हाफ हो रहा है, इधर दुगना हो रहा है, इसका मतलब मल्टीप्लाई भी जो हो रहा है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में हो रहा है, पॉइंट फाइव बढ़ते हुए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पर फोर है, सिक्स है, नाइन है, ये थर्टीन पॉइंट फाइव आ गया, डेसिमल पार्ट आ गया, मतलब मल्टीप्लाई ही हो रहा होगा। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, यहाँ पर इससे वन पॉइंट फाइव से फोर में, तो ये आपका सिक्स आएगा, सिक्स को करेंगे वन पॉइंट फाइव से नाइन आएगा, नाइन को करेंगे वन पॉइंट फाइव से थर्टीन पॉइंट फाइव आएगा, फिर इसको आप वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे, यहाँ पर वैल्यू जो है क्या आना चाहिए, ट्वेंटी पॉइंट टू फाइव। ठीक है, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें आपका अलग-अलग मेथड से अलग-अलग आंसर आ सकते हैं। जैसे कि मैं ये बोला हूँ कि मान लिया जैसे मैंने पिछला क्वेश्चन में आपको एक क्वेश्चन को दो दो मेथड से बताया कि आप इस स्क्वायर या क्यूब देख रहे हो या फिर डिफरेंस मेथड से, दोनों मेथड से आंसर सेम आ रहे थे। लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें दोनों मेथड से बनाने पर दो अलग-अलग आंसर हो सकते हैं। जैसे मैंने आपको यहाँ डेढ़ गुना करके बताया, ये आंसर आया। कुछ लोग सोचेंगे कि क्या प्लस वाले मेथड से नहीं बनेगा, फोर के बाद सिक्स, सिक्स के बाद नाइन है तो फोर प्लस टू किया, प्लस थ्री किया, फिर यहाँ पर क्या प्लस हो रहा है भाई, तो फोर पॉइंट फाइव। ठीक है, तो उस केस में वहाँ पर हो सकता है आंसर कुछ और आ जाए कि अगला हम प्लस क्या करेंगे, है ना। तो ऐसे केस में वो आंसर क्या होगा, ऑप्शन में दोनों नहीं देगा। जैसे कि मैं आपको लिख के दिखाता हूँ डिफरेंस मेथड से, यहाँ पर कितना प्लस हो रहा है, आप बोलोगे टू प्लस हो रहा है, ठीक है जी। फिर अगला में कितना प्लस हो रहा है, थ्री प्लस हो रहा है। फिर अगले में कितना प्लस हो रहा है, फोर पॉइंट फाइव हो रहा है। अब अगले में आप कितना प्लस करना चाहेंगे, तो फिर आप डिफरेंस का डिफरेंस मेथड देखेंगे। ये क्या है भाई, प्लस वन, ये क्या है, प्लस वन पॉइंट फाइव। थ्री में आप वन पॉइंट फाइव से प्लस करेंगे तभी तो फोर पॉइंट फाइव आएगा ना। तो अब यहाँ वन है, वन पॉइंट फाइव है, तो अगला क्या आना चाहिए, टू। तो अब यहाँ पर से आप ऐसे अगर जा रहे हो, यहाँ पर टू प्लस कर रहे हो, मतलब यहाँ पर क्या होना चाहिए भाई, तो सिक्स पॉइंट फाइव ऐड हुआ है ना। पहले क्या किया, प्लस वन, टू में प्लस वन किया, थ्री आ गया, थ्री में वन पॉइंट फाइव प्लस किए तो फोर पॉइंट फाइव आ गए, फिर इसके बाद टू प्लस करेंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव आएगा। सिक्स पॉइंट फाइव यहाँ पर आप करेंगे इसमें ऐड तो ट्वेंटी आएगा। ट्वेंटी ऑप्शन में है नहीं है, ट्वेंटी पॉइंट टू फाइव है। ये नहीं कि इसके आसपास देख करके चलो ये ले लिया, आसपास तो नाइनटीन भी है, तो इसके आसपास ये लेने पर ध्यान रखिएगा। मैंने इस मेथड से बनाया, आंसर ट्वेंटी आ रहा है, जो इस मेथड से बनाएंगे आंसर आ रहा है ट्वेंटी पॉइंट टू फाइव। दोनों ही ऑप्शन में कभी नहीं देगा, कोई एक देगा, लेकिन अलग-अलग मेथड से दो आंसर अलग-अलग आ रहे हैं ना, ठीक है। तो ये मैं यही बताना चाह रहा था कि यहाँ पर ऐसे कुछ क्वेश्चन हो जाते हैं जिसमें दो अलग-अलग मेथड से अलग-अलग आंसर आते हैं। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको आप ट्राई कीजिए कैसे बनेगा। उम्मीद करता हूँ बन गया होगा। देखिए क्या आंसर आएगा यहाँ पर, पैंतीस है, एक सौ अट्ठारह है, फिर दो सौ अस्सी है, छः सौ है, बारह सौ अड़तीस है, पच्चीस सौ चार है। आप देखोगे कि पैंतीस से सीधे एक सौ अट्ठारह हुआ है, किसके आसपास है, तो तीन गुने के आसपास है। तो अब आप तीन गुने करते हो, चलो ठीक है, मान लिया तीन गुने के आसपास है। फिर आगे क्या हो रहा है, तो आगे देखिए सब सारे नंबर जो हैं वो दुगने के आसपास है। इसका डबल दो सौ अस्सी का डबल, छः सौ का डबल बारह सौ, बारह सौ डबल चौबीस सौ से आसपास ही है। तो मतलब बाकी सब डबल हो रहा है, तो ये ट्रिपल क्यों देखें, इसको भी डबल के नज़र से ही देखेंगे। और फिर डबल करने के बाद कितना नंबर एक्स्ट्रा प्लस या माइनस हो रहा है, उसमें हमें एरर मिल जाएगा। जैसे देखिए एक सौ पैंतीस का आप डबल करो, मैं यहाँ ट्रिपल नहीं कर रहा हूँ, लग रहा था ट्रिपल के आसपास है, बट आगे जाके सब डबल हो रहा है, ट्रिपल करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, डबल कीजिए। सत्तर आया, सत्तर में कितना जोड़ेंगे, अड़तालीस जोड़ेंगे, तब जाके एक सौ अठारह आएगा। फिर आगे देखिए एक सौ अठारह का भी डबल करते हैं, ठीक है जी, दो सौ छत्तीस हुआ। दो सौ छत्तीस में कितना जोड़ना पड़ेगा कि ताकि दो सौ अस्सी बन जाए, चौवालीस जोड़ना पड़ेगा, मतलब फोर्टी फोर ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ देखिए अभी पहले अड़तालीस जोड़े थे, अब चौवालीस जोड़ रहे हैं, मतलब चार कम कर रहे हैं, हो रहा है ना ऐसा। फिर अगला क्या हो रहा है एक बार और देख लो, इसी में एरर मिल जाएगा आपको। फिर दुगना करते हैं, पाँच सौ साठ प्लस कितना करना पड़ेगा, चालीस, यानी फिर चार कम हो गए, पहले अड़तालीस से चौवालीस, चार कम। फिर मैं लिख भी देता हूँ, हालांकि लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इस नंबर पे ही देखेंगे यहाँ पर, ठीक है, चार चार कम हो रहे हैं। तो अगला भी फिर चार कम करेंगे डबल करने के बाद, मतलब कि कितना जोड़ना चाहिए, छत्तीस।
600 का डबल 1200, 1200 में 36 जोड़ेंगे तो 1236 आएगा, यहाँ 1238 लिखा है और आना क्या चाहिए 1236, तो इसका मतलब गलती यहीं पर है। अब इसको फिर आगे सही कर लिया, अब इसको आप डबल करके फिर 36 में ये 4 कम कर लीजिएगा, ठीक है जी। 4 कम करेंगे तो 32 जोड़ेंगे, 32 जोड़ेंगे तो उस केस में ये मैच कर जाएगा, ठीक है। एक स्टेप आगे देखना होता है बस, ज़्यादा नहीं, लेकिन समझ में आ जाता है कि हाँ गलत कौन है, ये 1238 गलत है, वहाँ पर 1236 होगा, ठीक है। समझ में आ गया। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, आगे बनाने की ज़रूरत नहीं है। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि आगे, क्योंकि आप यहाँ स्टार्टिंग से चल रहे हो, आपको साफ साफ दिख रहा है। अब आगे हम गुना करके एग्जाम में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। गुना कर रहे हैं फिर देख रहे हैं कि क्या बत्तीस जोड़ने पर वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जब ये गलत मिला तो अगला होना ही होना है सही, ठीक है। हाँ, स्टार्टिंग में अगर रॉन्ग मिलता है ना, जैसे मान लिया एक सौ अठारह गलत होता तो फिर एक स्टेप आगे देखना पड़ता है कि हम जो कर रहे हैं वो सही हो रहा है कि नहीं, ठीक है ना। अब दूसरी देखिए, छोटे नंबर से बड़े नंबर हुए और ये क्या हो रहा है, बड़े नंबर से छोटे नंबर में आ रहे हैं, तो आप उल्टा भी चल सकते हो, राइट टू लेफ्ट आ जाओ, ठीक है। आप राइट टू लेफ्ट आइए, देखिए इसमें क्या होगा। तो 24 से बावन हुआ, आप कहोगे सर 24 का दुगना कितना होता है, तो 48 होता है, ठीक है, लिख लीजिए 48 आया। कितना जोड़ना पड़ रहा है, तो 4 जोड़ना पड़ रहा है, ठीक। जो नज़र आ रहा है पहले वो लिख लो, उसमें आपको फिर गलती समझ में आ जाएगी कि हाँ यहाँ पर ये गलत है, ठीक है जी। फिर देखिए बावन का आप दुगना करेंगे, ठीक है, सेम इसी टाइप से, क्योंकि सब डबल डबल के आसपास हो रहा है अगर राइट टू लेफ्ट चलते हैं तो, है ना। चौबीस का डबल, बावन का डबल, फिर इसका डबल, फिर बाईस का, ये दो सौ बीस का डबल है। तो डबल करने के बाद कितना नंबर एक्स्ट्रा ऐड किया गया राइट से लेफ्ट आने पर। तो पहले मैंने चौबीस का डबल किया, अड़तालीस आया, अड़तालीस में प्लस फोर किया तो बावन, फिर बावन का डबल अगर करते हैं तो एक सौ चार, एक सौ चार में प्लस चार जोड़ देंगे क्योंकि यहाँ चार जोड़े गए हैं, ठीक है। तो भाई आगे भी क्या चार जोड़ा गया है, कुछ बढ़ते क्रम में है, ऐसा भी देखना पड़ेगा हमें। तो बावन का डबल करोगे तो एक सौ चार आएगा, और फिर जो नज़र आ रहा है मैं लिख देता हूँ, आठ जोड़ेंगे। मैंने, मेरा कहने का मतलब ये है कि बावन का आपने डबल किया, ठीक है, एक सौ चार हो गए, यहाँ एक सौ बारह लिखा है मतलब आठ जोड़ा गया। तो हमें देखना है कि क्या चार ही जोड़ेंगे कि आठ जोड़ेंगे, फिर इधर आगे बढ़ेंगे तो हो सकता है फिर बारह जोड़ना पड़े, सोलह जोड़ना पड़े, आठ का डबल, तो वो चेक कर लेते हैं। फिर एक सौ बारह का आप डबल करो, एक सौ बारह का दुगना करते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पर दो सौ चौबीस आएंगे। अब दो सौ चौबीस में देखिए माइनस फोर हो रहा है, तो अब ये प्लस फिर माइनस फोर गड़बड़ हो जाएगी, तो मैं लिख देता हूँ जो नज़र आ रही है माइनस फोर। फिर दो सौ बीस का ये दो सौ बीस का डबल करेंगे, ये तो आसान है डबल करना, चार सौ चालीस प्लस फोर। फिर चार सौ चौवालीस का डबल कीजिए, एट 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 हो जाएगा, मतलब आठ सौ अट्ठासी। आठ सौ अट्ठासी में चार प्लस हो जाएगा, मतलब अब बाकी में चार प्लस होना है। आठ सौ बानवे का भी आप यहाँ पर डबल कीजिए, आठ सौ बानवे का आप यहाँ पर डबल करेंगे, यहाँ पर कितना होगा, सत्रह सौ चौरासी। ठीक है, फिर क्या चार प्लस करने पर सत्रह सौ अट्ठासी बन रहा है ना। है, अब सब देखिए इधर से मैं आ रहा हूँ तो डबल डबल करने पर प्लस फोर प्लस फोर हो रहा है, यानी इसका मतलब है कि जहाँ माइनस हो रही है, अब यहाँ पर मैं आपको कलर चेंज कर लेता हूँ पेन का, ठीक है। अब यहाँ पर ये हटा करके मेरे को डबल करने के बाद प्लस फोर करना चाहिए, यहाँ भी ये हटा करके प्लस फोर करना चाहिए। तो अगर मैं इधर से चलूँ तो मेरे को गलती इसमें मिलेगा ना, इसमें नहीं मिलेगा। चौबीस का डबल किया अड़तालीस, चार जोड़ा, फिर बावन का डबल करने के बाद चार जोड़ते हैं, यहाँ पर आठ जोड़ेंगे तो ये एक सौ बारह आया है, चार जोड़ते तो एक सौ आठ होता। अब एक सौ आठ का आप डबल करो तो दो सौ सोलह और प्लस चार करो दो सौ बीस, ये मैच कर जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर स्टार्टिंग में था इधर से, तो एक स्टेप आगे चेक करना जरूरी हो जाता है। ठीक है ना, इसका मतलब गलती कौन है, तो ये एक सौ बारह गलत है, ये यहाँ पर एक सौ आठ होना चाहिए। ठीक है, अगर आप चाहते हो कि नहीं हम स्टार्टिंग से चलें, इधर से ही चलें लेफ्ट से, तो फिर तभी कोई दिक्कत नहीं, आप आसान है, आप इसको हाफ करना पड़ेगा, यानी डिवाइड बाई टू करना पड़ेगा। आप डिवाइड बाई टू करेंगे तो आपको यहाँ एट फोर फोर आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि आप एट से डिवाइड करें, सॉरी एट नाइन और फोर आएगा, एट नाइन फोर आएगा, तो फिर माइनस टू करना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा। फिर इसको आप टू से डिवाइड करो, ठीक है जी, आप टू से डिवाइड इसको करते हो टू फोर टाइम्स आ जाएंगे, फिर फोर आएंगे, सिक्स आएंगे, यानी क्या हो जाएगा फोर फोर सिक्स आएगा, फिर माइनस टू करेंगे, मतलब राइट टू लेफ्ट आ रहे हैं तो डबल करने के बाद प्लस फोर ये चल रहा है, लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो फिर हाफ करने के बाद माइनस टू हो, ठीक है जी। फिर इसका आप हाफ कीजिए, दो सौ बाईस होगा, दो से डिवाइड करने के बाद दो सौ बाईस में दो घटाइए, दो सौ बीस मैच कर रहा है ना। फिर इसके बाद आइए आप हाफ करेंगे, एक सौ दस आएगा। अब एक सौ दस में प्लस टू हो रहा है ना, तब ना एक सौ बारह हुआ, लेकिन अगर एक सौ आठ सही है तो फिर माइनस टू करना है ना हमें, तो इसका हाफ किया एक सौ दस हो गया, माइनस टू करेंगे एक सौ आठ मैच कर गया कि नहीं, ठीक है। फिर एक सौ आठ का आधा करेंगे चौवन, चौवन में माइनस टू किया तो बावन मैच कर गया। तो मतलब दोनों तरफ से यहाँ पर चलना कोई दिक्कत नहीं है, आसानी है यहाँ पर, लेकिन छोटे नंबर से हमने स्टार्ट किया, थोड़ा सा आइडिया लग जाता है इसलिए, ठीक है। तो मैंने दोनों तरफ से आपको समझा दिया है। राइट टू लेफ्ट आते हैं तो डबल करने के बाद प्लस फोर हर बार हो रहा है, लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो हाफ करने के बाद माइनस टू हो रहा है सभी स्टेप में। दोनों केस में गलती आपको एक सौ बारह ही मिल रहा है, एक सौ आठ रखने पर पैटर्न कंप्लीट हो रहा है।
ठीक है, ओके, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। ये आपके क्वेश्चंस, आप इसको अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद एग्ज़ाम में जाने के पहले कम से कम दो तीन बार रिवीजन कर लीजिए और अलग से बुक्स वगैरह भी रखिए, उसमें भी प्रैक्टिस करके आप अच्छी तरह से एग्ज़ाम के जाइए, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स।